गुड मॉर्निंग ग्लास्टी नाव सुदेंट्स ओपन यूर ग्रामर बूक पेस नमबर 44040 देखिए टेंस हम लोग स्टड़ी कर रहे थे और उसमें से फॉस्स टेंस जो हम लोग ने स्टार्ट क्या स्टड़ी करना देट वो सिंपल प्रेजेंट टेंस सिंपल प्रेजेंटेंस में कुछ इस तरह के सेंटेंस होते हैं वर्क जो है वो रेगुलर्ली होता है वाजावा स्कूल जाता है मैं सुबर जल्दी उठता हूं इस तरह का जो वर्क है वो सिंपल प्रेजेंटेंस इंग्लिश में सेंटेंस बनाने का एक रूल इसमें होता है वेटा पहले भी चर्चा हुई है फिर ध्यान से सुनिएगा आई वी यू दे और प्लूरल के साथ जो में वर्ब है उसमें कोई चेंज़ेज नहीं होते हैं जबकि ही शी इट और सिंगुलर के साथ वर्ब में ए एस या आई एस एड किया जाता है ये छीज ध्यान रखेगा अपने बुक में आपने नोट कर लिए बार-बार करेंगे फिर आपको लर्ण हो जाएगा अपने याप फॉर एक्जामपल आई है और यहाँ पर ऑप्शन है गो एंड गोज तो वोट इस करेंट आई गो और आई गोस चेक करी एंड आई के साथ बार में कोई चेंज नहीं क्रोस मींस कोई चेंज नहीं नो चेंज that means go, I go, correct is go, I go, cut कर दीजिए, for a walk every morning, क्या मेनिंग इसकी होगी, मैं रोज सुबह तहलने जाता हूं, I go for a walk every morning, next, he, देखे, he के साथ word में S, E, S लगता है, तो he like नहीं होगा, क्या होगा, he likes, he, she eat और singular के साथ word में S, E, S या I, E, S का यूज होता है, तो he likes to eat chocolates, वह chocolate खाना पसंद करता है, he likes to eat chocolates, next, सुमित, किसी का नाम है, इसलिए singular है, singular के साथ word में change होगा, अब देखे, write, कि writes, clear है, change होना है, तो writes, सुमित writes, a letter, to his uncle, सुमित अपने अंकल को letter लिखता है, the wood always, wood means लकडी, अब लकडी है, singular है, तो क्या होगा, change होगा वर्ब में, that means floats, the wood always floats, on water, लकडी हमेशा पानी पर तैड़ती है, अप्रिल, dash, come की comes, singular है, one month का नेम है, तो अप्रिल comes, after March, अप्रिल, comes, after March, अप्रिल, March के बाद आता है, next, he, he के साथ वर्ब में change होना है, he, she, it और, singular के साथ, s, e, s, y, i, s, add होना है, तो he knows many languages, वह कई languages जानता है, he knows many languages, she, she के साथ भी change होगा, he, she, it और, singular के साथ, वर्ब में, s, e, s, y, i, s, add होता है, तो she speaks the truth, she speaks the truth, next, गीता एंड मोना, दो लोग हो गए, वेटा, more than one, one से जादा हो गए, that means, plural हो गया, और, plural के साथ, there will be no change, कोई change नहीं होगा, that means, you will use play, गीता एंड मोना, play in the garden, next, children dash jumping, children आनन्द उठाते हैं, कूदने का, तो children यानि बच्चे, कई बच्चे, child means बच्चा, और children means एक से जादा, more than one, बच्चे, जब plural हो गया, तो plural के साथ कोई change नहीं होता, तो children enjoy, not enjoys, children enjoy, next, the driver, देखे, singular है यह, drivers नहीं है, singular है, इसलिए the driver, drives, singular के साथ change होगा, the driver, drives, the bus, okay, अब जो exercise C है, इसमें आपको यहाँ पर एक list दी गई है, verbs की, यहाँ sentences हैं इसमें blank है, आपको सही पर इसमें फिल करना है, लेकिन एक बात और केर करना है, यदि यह subject, starting में जो है वो subject कहलाता है, यदि यह subject, I, B, U, दे या plural होगा, तब तो यह जैसे verb है, वैसे का वैसे ही फिल कर देंगे, लेकिन यदि यह subject, he, she, it, या singular होगा, तो हमें इस verb में, SES या IES add करके फिल करना होगा, for example देखिए, नीता, नीता किसी एक बच्ची का नाम है, singular है, singular के साथ verb में SES या IES add होता है, तो क्या हो जाएगा, नीता helps, क्यों कि मैंने कर दिया है, लेकिन आप इसको बार-बार रेडिन करेंगे, तो आपको क्रेक्ट क्या होगा, यह पता चलेगा, नीता helps for mother in the kitchen, नीता किचन में अपनी मम्मी का help करती है, ओके, शॉप कीपर्स, more than one है, प्टूरल है, इसलिए verb में कोई change नहीं होगा, सिंगुलर है, इसलिए verb में एस लगेगा, अर्थिगी सिंगुलर है, इसलिए verb में एस लगेगा, माही सिंगुलर है, इसलिए verb में एस लगेगा, फिश, दा फिश है, सिंगुलर है, एस लगा, मैनी ट्रेंग फ्लूरल है कोई चेंज नहीं जीत सिंगुलर है इसलिए वर्ण में ऐसे है याश्मिन सिंगुलर है इसलिए रीचेज होगा आई के साथ कोई चेंज नहीं होता वर्ण में हेमन सिंगुलर है इसलिए एसलिए रीचेज नहीं होगा तो एक बार रिडिंग करिएगा नीता हेल्पस हर मदर इन दे किचन नीता किचन में मम्मी की हेल्प करती है दे शॉप कीपर सेल तिंग्स ओफ आवर यूज दुकानदार हमारे यूज की चीजे सेल करते है बेचते हैं दे शिप सेल सिंद सी जहाज समुद्र में चलती है अर्थ सन के चारों तरफ मूव करती है घूंगती है माही स्पीक्स बोथ हिंदी और बेंगॉली माही हिंदी और बेंगॉली दोनों बोलती है दफिश लिवस इन वाटर मचली पानी में रहती है मैनी ट्रेंस स्टॉप एट वारांशी स्टेशन बहुत सी ट्रेंने वारांशी स्टेशन पर रुपती है जीत सिट्स अन दा लास्ट बेंच क्लास जीत क्लास की लास्ट बेंच पर बैठता है कि यस्मिन इतो यासिमीन आँयगी सिय्पिर सillon आइन कि मैं कम्ट्यूटर गेम खेलना पसंद करता हूं या करती हूं हेमन्त वॉक्स इन दे बार्क एवरी डे हेमन्त रोज पार्क में टहलता है चिल्डेन लब टू वाच कार्टून नेटवर्क बच्चे कार्टून नेटवर्क देखना पसंद करती है रूल उपर दिया गया है और किसमें वर्ब कौन सा आएगा यह आप फॉर और फाइव टेंस लेडिंग करोगे तो आपको लर्ण हो जाएगा तो यूब तो यूब टू इन ग्रामर बुक इस इस यूर होमवर्क ओके डूइन बुक और यूवल दूइन नीटन क्लीन हैंड़ाइटिंग ओके थैंक् आएपर बुक अगिन नीटन क्वड़ ग्राइब इस faut इस यूब तो यूब नीटन बुक गोदएब टूब तो यूब था यूवल तो यूब टूब और यूवल एथाज़ ग्यूवल ग्रामर यूवल ज्यूवल